हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों ध्यान दें, कोटक बैंक ऑफ हिंडनबर्ग की नज़र में अदानी शेयर्स को शॉर्ट करते हुए क्या कोटक कोटक बैंक ने मार्केट की लड़ाई में एक नई आग लगा दी है? आइए देखते हैं इस खेल का असली सच। तो दोस्तों कहानी कुछ यूँ है, hindenburg research जो कि एक अमेरिकन शॉर्ट सेलर है, ने हाल ही में एक बॉम्ब फोड़ा है। उनका दावा है कि भारत के मार्केट रेगुलेटर SEBI Kotak Mahindra Bank और दूसरे बड़े एंटरप्रेन्योर्स को बचाने की कोशिश कर रही है। लेकिन सवाल यह है कि सेबी सच में कुछ छुपा रही है? कोटक महिंद्रा इंटरनेशनल लिमिटेड यानी KMIL ने मना किया है कि हिंडनबर्ग कभी उनका क्लाइंट या इन्वेस्टर था, लेकिन उन्होंने माना कि उनकी फंड उनकी फंड ने अदानी के शेयर्स को शॉर्ट करने में उनकी मदद की थी। तो अगर एक फंड मैनेजर डिसाइड करता है कि कोई स्टॉक जो 200 टाइम प्राइस टू इक्विटी पर ट्रेड कर रहा हो उसको शॉर्ट करना है, तो क्या ये मैनिपुलेटिव मैनिपुलेटिव ट्रेड मानी जाएगी? ये तो वही हुई ना दोस्तों, लाइक भैंस के आगे बीन बजाना। और दोस्तों KMIL ने एक कंफर्मेशन भी प्राप्त करी है उनके एक इन्वेस्टर से, जिसने ये डिक्लेयर किया है कि उनकी इन्वेस्टमेंट बिल्कुल स्ट्रेट है, किसी दूसरे के बिहाफ से नहीं की गई है। और एक इंटरेस्टिंग बात, के इंडिया अपॉर्चुनिटीज लिमिटेड जो कि सेबी द्वारा रजिस्टर्ड है और मॉरिशस के फाइनेंशियल सर्विसेज कमीशन द्वारा रेगुलेट किया जाता है, को 2013 में शुरू किया गया था। इस फंड इस फंड का मेन पर्पस था कि लाइक भारत में विदेशी क्लाइंट्स को इन्वेस्ट करने का मौका देना। So that was the defence from KMIL and the fund. लेकिन आपको क्या लगता है ये पूरी कहानी क्या है, या फिर ये इसके पीछे भी और कुछ है जो अभी तक सामने नहीं आया है? अगर आप लेटेस्ट न्यूज़ Stock Market से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो Samco आपका परफेक्ट साथी है दोस्तों। Samco आपको सिर्फ डीमैट अकाउंट ही नहीं बल्कि रिकमेंडेशंस, इनसाइट्स, लेटेस्ट न्यूज़ और Samco रिसर्चर्स की वैल्यूएबल नोट्स भी प्रोवाइड करता है। तो देर किस बात की है, आज ही Samco के साथ अपना अकाउंट ओपन कीजिए और ट्रेडिंग की दुनिया में अपनी पहचान बनाइए। Thank you for watching the video दोस्तों।